IVTV देखता है इंडिया।
नमस्कार, IVTV देख रहे हैं आप। bihar की तमाम जो सियासी हलचल चल रही है, चाहे वो LJP में बड़ी टूट हो, nda के अंदर तनातानी की खबर हो, तमाम बड़ी सियासी हलचल पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं bihar के deputy CM exclusive TARKISHORPRASAD ji. Sir, बहुत बहुत स्वागत है आपका IVTV में। सर, सबसे पहले जो कह रहे थे कि हम modi जी के हनुमान हैं, आज अकेले पड़ गए और कहा जा रहा है कि आपके सहयोगी JDU ने बंगले में आग लगा दी, chiragpaswan को आ, मैं थोड़ा हार्ड लैंग्वेज का यूज कर रहा हूं, उनकी औकात बता दी और BJP भी खामोश बनी हुई है, जबकि chiragpaswan तो कह रहे थे हम modi जी के हनुमान।
देखिए, लोक जनशक्ति पार्टी के माननीय माननीय सांसदों ने अपना नए नेता का निर्वाचन किया है। यह उनका अंदरूनी मामला है। और लोजपा में जो हालात चल रहे थे तो लगता है उसी की अब परिणति है। और यह अंदरूनी मामला है, इसलिए इस पर कोई आ, आ, हम सबों को कोई टिप्पणी करने की आवश्यकता नहीं है। आ, सब दल के अपने मामले होते हैं, तो लोजपा का यह निजी मामला है।
लेकिन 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 सर, ये कहा जा रहा है कि JDU nitishkumar को बर्दाश्त नहीं हो पा रहा था कि तीसरी नंबर की पार्टी वो बन गए हैं, और वो भी chiragpaswan के कारण, क्योंकि एक वोट कटवा पार्टी के रूप में उन्होंने JDU को डैमेज किया है। तो ऐसे में सर BJP थोड़ा तो हस्तक्षेप कर सकती थी, नीतीश जी को कह सकती थी कि अरे इतना नाराज होने की जरूरत नहीं कि एक एक ही बार आप chiragpaswan को सड़क पे लाके खड़ा कर दें।
नहीं, देखिए, इसमें इसमें कोई नाराजगी की नाराजगी की बात नहीं है। आप देखेंगे तो स्वर्गीय रामविलास पासवान जी के पुत्र पहले संसदीय दल के नेता रहे हैं और उनके चाचा जी आज संसदीय दल के नए नेता हुए हैं, इसलिए उसमें दूसरे के कोई किसी हस्तक्षेप की ना आवश्यकता है ना इस मामले में हम सबों का कोई लेना देना
यानी BJP इसलिए साइलेंट रहना चाहती है कि नुकसान तो किसी भी तरफ से BJP का हो नहीं रहा है।
नहीं। इसमें नफा नुकसान की बात नहीं है। हर दल का अपना आ, काम करने का तरीका होता है और LJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष एवं संसदीय दल के नेता श्री chiragpaswan जी के बदले में उन्होंने श्री पशुपति पारस जी, जो उसी दल के वरिष्ठ नेता रहे, उसका चयन किया है। यह बिल्कुल उनका निजी मामला है। इसमें मुझे लगता है कि
आप पशुपति कुमार पारस को कैसे नेता के रूप में देखते हैं? क्या कि JDU तो जे, जे, JDU तो बहुत तारीफ कर रही है आज पशुपति कुमार पारस की।
श्री पशुपति श्री पशुपति पारस जी लंबे अरसे से माननीय विधायक रहे, मंत्री रहे और bihar की राजनीति से जमीनी तौर पर खास करके जिस इलाके से आते हैं, अपने बड़े भाई स्वर्गीय रामविलास पासवान जी के बाद उनकी उस क्षेत्र में और अपने जो अप, अपने सामाजिक वर्ग में उनकी पकड़ रही है। और हम सबों के साथ सदन में भी लगातार रहे हैं। इसलिए पशुपति पारस जी के बारे में बहुत कहने की आवश्यकता नहीं है, न उनको किसी पहचान की आवश्यकता है।
आज आरसीपी सिंह ने बयान दिया कि nda के दो बड़े दल हैं, BJP और JDU. LJP नई LJP जो है वो जिस तरफ जाना चाहे उनका स्वागत है, BJP की को समर्थन करे तब भी स्वागत है, JDU को समर्थन करे तब भी स्वागत है। TARKISHORPRASAD जी क्या चाहते हैं?
नहीं, देखिए, केंद्र में भी हम सब nda के तहत काम कर रहे हैं और bihar में भी हम लोग nda के तहत ही काम कर रहे हैं, सरकार में हैं। इसलिए यहाँ न भाजपा का सवाल है न जदयू का सवाल है। अगर वो लोग nda में आना चाहेंगे तो उनका स्वागत है।
सर, आ, लेकिन नहीं लगता है कि आरजेडी को तो एक मौका मिल गया, ठीक है, भले ही आज के डेट में chiragpaswan को लोग कह रहे हैं सड़क पे हैं, लेकिन जो एक परंपरागत वोट रहा है LJP का और रामविलास पासवान जी का, तो क्या लगता है कि वो chiragpaswan से इतनी जल्दी वो वोटर जो है वो तबका जो है वो नाराज हो जाएगा, बल्कि सिंपैथी मिलेगा? और आरजेडी कांग्रेस ने खुला ऑफर कर दिया है कि chirag जी हमारे तरफ आ जाइए, हम, अ, अ, मजबूती के आपके मजबूती से आपके साथ खड़े हैं, और आरोप लगा रहे हैं कि BJP JDU ने पैसे देकर पार्टी को तोड़ लिया।
देखिए, लोजपा के जो परंपरागत मतदाता हैं वो लोजपा के साथ रहे और हम सबों के वरिष्ठ नेता रहे, केंद्र सर, केंद्र में nda में लगातार मंत्री के पद पर भी रहे हैं। स्वर्गीय रामविलास पासवान जी के अपने छोटे भाई श्री पशुपति पारस जी आज संसदीय दल के नेता हैं। तो मुझे नहीं लगता है कि उनके जो परंपरागत मतदाता हैं उनमें किसी, उन्हें किसी प्रकार का कष्ट हुआ होगा। इसलिए इस, मुझे नहीं लगता कि इस तरह की कोई बात है।
और आरजेडी और कांग्रेस जो ऑफर कर रही है chiragpaswan को कि हम तैयार हैं।
ये आरजेडी कांग्रेस की जो स्थिति हो गई है ना, तो वो अब परजीवी हो गए और परजीवी लोगों के बारे में बहुत बताने की ज़रूरत नहीं है। वो कहीं उन्हें टूटने की संभावना लगेगी तो उस ओर उनकी नज़र चली जाती है। आदमी का जब अपना वजूद खत्म होने लगता है तो वो दूसरे के मकान में ज़्यादा झांकते हैं।
सर, लेकिन ये मौका कौन दे रहा है? ठीक है, नीतीश कुमार की राजनीति भी हमने देखी और लगातार मैं तो ये कह रहा था और संभवतः बिहार झारखंड में एकमात्र चैनल हम थे जिन्होंने ये चलाया था कि nda में टूट नहीं होने जा रही है। बाकी तमाम चैनल ये चला रहे थे nda में टूट होगी, किसी भी समय सरकार गिर सकती है, मांझी और mukeshsahni पा, पाला बदल सकते हैं। लेकिन हमने और हमारे सहयोगी अंशु झा ने दावा ठोक कर ये चलाया था कि nda में टूट नहीं होगी। लेकिन फिर भी सवाल ये उठता है, मौका तो आपके सहयोगी दल ही दे रहे हैं ना, भले ही प्रेस nda तोड़ने के लिए नहीं, प्रेशर पॉलिटिक्स के लिए ही सही।
नहीं, आपको आपको हम आपके चैनल को निश्चित रूप से हम धन्यवाद देते हैं कि nda की जो अपनी ताकत है और आपस का जो रिश्ता है वो काफ़ी मजबूत है, इसकी पहचान आपने की है। लेकिन लोजपा अगर लोजपा तो टूटी भी नहीं है, सिर्फ नेता बदला है। और लोजपा आज राजनीतिक दल के रूप में आज तो भारतीय राजनीति में है या बिहार की राजनीति में है, लेकिन सिर्फ नेता का बदलाव हुआ है।
नहीं नहीं, मैं बात कर रहा हूँ सर यहाँ पे हम और vip की। देखिए, मैं मान रहा हूँ कि ये सब जो बयान होते हैं हल्के फुल्के प्रेशर पॉलिटिक्स के लिए बनाए जाते हैं, लेकिन आपने कहा परजीवी वाली बात, लेकिन मैं वही कह रहा हूँ कि ये बयान जो आ रहे हैं रह रह कर, तो ये मौका तो दिया जा रहा है आपके सहयोगी पार्टी की तरफ से। मांझी कहते हैं कि भाई दलितों के साथ अत्याचार हो रहा है, आप दानिश रिजवान जो उनके प्रवक्ता हैं वो आतंकी कनेक्शन बताते हैं। अब vip के राष्ट्रीय अध्यक्ष mukeshsahni कहते हैं कि बयानबाजी छोड़कर हम लोगों को काम में लगना चाहिए, जो हमने वादा किया है वो रोजगार देना चाहिए। तो ऐसे में कंफ्यू-, कंफ्यूजन की स्थिति पैदा होती है ना सर?
एक बात, एक नहीं, देखिए इसमें किसी प्रकार का ना कोई कंफ्यूजन है और ना कोई दूसरी बात है। हम लोग जब बिहार के आम चुनाव में गठबंधन के चारों सा, चारों राजनीतिक दल निकले तो हम सबों का एक nda का एजेंडा था, उस आधार पर हम सबों ने इस चुनाव को लड़ा और जब हमारी सरकार बनी तो उन एजेंडों को लेकर हम सबों ने काम किया। तो आपने एक चीज़ देखा होगा कि जो हमारा एजेंडा है, जिस एजेंडे पर हम बिहार को ले जा रहे हैं, उसके संबंध में किसी दल ने कोई टिप्पणी नहीं की है। लेकिन राजनीतिक दल है तो राजनीतिक दल का अपना अपना एजेंडा होता है, स्वाभाविक है कुछ अन्य एजेंडों पर वो कुछ अपनी टिप्पणी करते होंगे, लेकिन उस, उस टिप्पणी से सरकार पर कोई प्रभाव नहीं पड़ने वाला है। और जहाँ तक श्री जीतन राम मांझी जी की बात है, श्री जीतन राम मांझी जी हम सबों के nda के वरिष्ठ नेता हैं, उनके प्रति सम्मान का भाव रखते हैं।
और
या या ऐसा तो नहीं हो रहा है सर कि BJP की के तरफ बयान देकर और नीतीश कुमार की तारीफ करके ये दिखलाना चाह रहे हो कि देखिए हम nda में जरूर है लेकिन हम साथ नीतीश कुमार के, हमारी वफादारी जो है वो नीतीश कुमार के तरफ ज्यादा है।
सब जो भी दल हमारे nda में है तो वो उनका अपना अपना दल है, उनको किसी की ना तारीफ करने की आवश्यकता है, ना किसी के प्रति नकारात्मक भाव रखने की की आवश्यकता है। जो हम सबों का साझा कार्यक्रम में आप देख रहे होंगे कि जब से सरकार बनी है और हमारा जो साझा कार्यक्रम रहा, उस साझा कार्यक्रम पर हम सब लगातार काम करते हैं और उस साझा कार्यक्रमों पर किसी ने कोई उंगली नहीं उठाई है। और फिर चलिए लोकतंत्र है, कुछ अपने ढंग से कुछ कोई अपनी बातें कहते हैं तो
कोऑर्डिनेशन कमेटी की मांग की जा रही है।
नहीं, हम लोग के यहाँ तो पूर्व में भी nda का कोऑर्डिनेशन कमेटी रहा है और कोरोना के कारण हम सब उस पर अभी काम नहीं कर पाए हैं, लेकिन धीरे धीरे जो कोरोना संक्रमण के कारण जो परिस्थितियाँ बनी थी उससे राज्य उभर रहा है। क्योंकि हमारी उस समय प्राथमिकता थी बिहार के लोगों को कोरोना संक्रमण से कैसे हम बचाएं, ये एक बड़ी चुनौती थी। तो जो जनता से जुड़े हुए जो सवाल हैं, जो विषय हैं, जो चुनौतियां हैं, वो हमारे लिए प्राथमिकता थी। और पूर्व में भी जब हम सब सरकार में थे तो nda की कोऑर्डिनेशन कमेटी थी और आने वाले दिनों में भी इन सारी चीज़ों का गठन हम कर निश्चित तौर पर करेंगे, जिससे कि सांगठनिक दृष्टि से भी आपस में संवाद बना रहे और जो कुछ चीज़ें हैं उन सारी चीज़ों पर हम सब मिल बैठकर बात करके उसका समाधान करें।
अच्छा सर, नहीं मानते हैं एक बिहार की सबसे बड़ी पार्टी होने के, के बड़े नेता होने के कारण और बिहार में आप डिप्टी सीएम भी हैं, बड़ी जिम्मेवारी मिली है, नहीं मानते हैं कि जब सरकार काम कर रही है, आप कह रहे हैं कि सरकार में सब मिलकर काम कर रहे हैं, तो बयान चाहे जिसके तरफ से भी आए, JDU की तरफ से आए, BJP की तरफ से आए, JDU हम के तरफ से आए या vip की तरफ से आने आए, नेताओं को बचना चाहिए बयानबाजी से, क्योंकि मैसेज जो है कहीं ना कहीं गलत चला जाता है और विपक्ष कोशिश करता है कि जितना जल्दी इसका लाभ उठा सके।
हाँ, बचने से तो अच्छा ही रहता, बचना ही चाहिए। उसमें वो अच्छी बात होती, लेकिन उन उस उन बयानों से nda के की जो अपनी ताकत है उसमें कोई न दरार पड़ने वाली है, न सरकार के स्वास्थ्य पर उस पर कोई प्रभाव पड़ने वाला है। हम सब बिहार में श्री नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में काम कर रहे हैं और राष्ट्रीय स्तर पर जो हमारे nda के साथी हैं, जिसमें JDU भी है, वो भारत के यशस्वी प्रधानमंत्री श्री narendramodi जी के नेतृत्व।
अच्छा, JDU की सर पुरानी मांग मानी जाएगी क्या? क्योंकि हम, मुझे याद है कि पिछली बार नाराज होके लौट आए थे nitishkumar, दिल्ली से आ, पटना आए थे और कहा था कि अब पुरानी वाली पार्टी नहीं रही है, हमारा समर्थन है, लेकिन हम मंत्रिमंडल में शामिल नहीं होंगे। अब खुद राष्ट्रीय अध्यक्ष आरसीपी सिंह कह रहे हैं कि हाँ मंत्रिमंडल में जगह मिलनी चाहिए। आपका भी बयान आया कि सबको जगह मिलनी चाहिए, लेकिन मेरा सवाल है कि अब पुरानी मांग जो JDU की इच्छा थी वो पूरी की जाएगी क्या? क्योंकि यूपी का भी चुनाव है, यूपी पे भी ज़्यादा फोकस करना है narendramodi जी को।
पुरानी मांग क्या थी उनकी?
कम से कम तीन मंत्रिमंडल आपने देखा होगा, और यही कारण था कि सब लोग जानते हैं कि नाराज होकर भाई दिल्ली से पटना आ गए थे, एयरपोर्ट पे बाकायदा उन्होंने बयान दिया था कि अब जी
नहीं देखिए, उसमें उसमें एक चीज, एक चीज आपने देखा होगा कि केंद्र के मंत्रिमंडल में भले JDU किसी कारण से शामिल नहीं हो सका, लेकिन हम सबों के रिश्ते में उसका कोई नकारात्मक प्रभाव नहीं पड़ा।
जी नहीं
और हम सब तो लगातार चाहते हैं कि हम सब मिलजुल कर काम करें और माननीय प्रधानमंत्री जी का विशेषाधिकार है। जब nda के हमारे साथी हैं, उन्होंने कोई प्रस्ताव दिया या माननीय प्रधानमंत्री जी की इच्छा रही होगी या राष्ट्रीय नेतृत्व जिस प्रकार की चाहत रखता होगा, तो ये राष्ट्रीय स्तर पर इन सारी चीज़ों की मीमांसा होती है और माननीय प्रधानमंत्री जी उसका सही समय पर सही निर्णय लेंगे।
सर, आ, आपका ज़्यादा वक्त नहीं लूंगा, लेकिन दो तीन आखिरी के सवाल मेरे हैं। एक चीज़ बता दीजिए कि ये जो मामला था, क्योंकि मैंने भास्कर का खबर पढ़ा था, उसमें आपका भी बयान था, सम्राट चौधरी जी का बयान था, संजय जायसवाल जी का बयान था। ये जो पंचायत चुनाव में देरी हुई है, उसके बाद जो आप लोगों ने फैसला लिया कैबिनेट में कि परामर्शी रखे जाएंगे, तो उसमें nitishkumar कुछ और चाहते थे और भाजपा कुछ और चाहती थी, और भास्कर का बड़ा सा हेडलाइन था, पहली बार सरकार में सुपीरियर भाजपा, और आ, मतलब भाजपा के दबाव में nitishkumar को यह फैसला लेना पड़ा कैबिनेट के अंदर में। क्या ये बात सही है?
नहीं देखिए, कैबिनेट के जितने भी फैसले होते हैं वो किसी दबाव में नहीं होते हैं। वो विभाग की तैयारी और माननीय मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व में हम सब काम करते हैं। तो ठीक है, कई विषयों पर हम सबों का संवाद बना रहता है कि क्या बेहतर होगा, क्या bihar के हित में और क्या किया जा सकता है। वो संवाद की प्रक्रिया हो सकती है, लेकिन इसमें कोई भाजपा का दबाव या हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी का दबाव, इस तरह की बातों से हाँ, नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं।
मतलब सुपीरियर वाली बात नहीं है यहाँ पे JDU BJP के अंदर।
हम लोग मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व में काम करते हैं और आप, आप जान रहे हैं कि हम लोगों ने आम चुनाव के पूर्व ही उन्हें मुख्यमंत्री के रूप में हमारा राष्ट्रीय नेतृत्व ने उसकी घोषणा की है। तो फिर ये संवादहीनता या उनके नेतृत्व के प्रति जो हम सबों का एक कमिटमेंट है, उसमें कहीं कोई कठिनाई नहीं।
क्या लालू प्रसाद यादव लौटने के बाद अभी दिल्ली में है, पटना आकर खेला कर पाएंगे? क्योंकि तमाम जो उनके समर्थक हैं, चा-, उनके चाहने वाले हैं, यही कह, कह रहे हैं कि लालू जी बाहर आ गए हैं, पटना आने दीजिए, बंगाल के बाद बिहार में खेला होगा।
देखिए, श्री लालू प्रसाद जी के प्रति हम सम्मान रखते हैं, लेकिन श्री लालू प्रसाद जी बाहर निकल जाएंगे तो बिहार में 2005 से बीच का एक दो वर्ष छोड़ दिया जाए तो लगातार नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी सरकार में है और सिर्फ लालू जी के बाहर आ जाने से सरकार टूट जाएगी और लालू जी के जेल में रहने से सरकार बच जाएगी, तो इतना हम लोगों का कमज़ोर गठबंधन नहीं है कि लालू जी आकर तोड़ दें और लालू जी जब जेल के अंदर चले जाएं तो फिर वो गठबंधन मजबूत हो जाए। हम लोग अपने एजेंडे पर काम करते हैं और उस एजेंडे पर काम करते रहेंगे। लालू जी का कोई प्रभाव उनके ना बाहर आने से ना भीतर जाने से nda के सेहत पर पड़ने वाला।
सर, एक आखिरी सवाल, और ये बिहार राज्य के हित के लिए सवाल है, जो नीति आयोग की रिपोर्ट आई है जिसमें बिहार, अ, काफी नीचे है विकास के मामले में, उसे ठीक करने के लिए एज ए डिप्टी सीएम या बिहार सरकार क्या प्रयास कर रही है? आपने देखा होगा कि जैसी ही रिपोर्ट आई पूरा विपक्ष हमलावर हो गया था।
देखिए, नीति आयोग के प्रतिवेदन को लगता है कि विपक्ष वाले ठीक से पढ़े नहीं। नीति आयोग के प्रतिवेदन को आप देखेंगे तो उसका अलग-अलग कई कंपोनेंट हैं और उन सारे कंपोनेंट की अलग-अलग उस पर टिप्पणियां हैं। आप देखे होंगे कि महिलाओं के सशक्तिकरण पर जो नीति आयोग की टिप्पणी है उसको जब आप देखें, या और भी जो अलग-अलग कंपोनेंट है उस पर जो उनकी टिप्पणियों को देखेंगे तो लगेगा कि नीति आयोग के प्रतिवेदन को ठीक से समझने की ज़रूरत है। और देखिए, हम लोग 2005 से सरकार चला रहे हैं, तो आप स्वाभाविक तौर पर बिहार और पूरा देश मानता है कि 2005 के पहले की जो बिहार के विकास का जो दर था, जो बिहार की परिस्थितियां थी, और बाद में जब nda की सरकार बनी, हम सब बिहार के विकास के एजेंडे को जितनी गंभीरता से और ईमानदारी से लिया, और उसका प्रभाव निश्चित तौर पर बिहार में भी दिख भी रहा है। उसको आंकड़ों से आप असत्य करार नहीं कर दे, कर सकते हैं। और ख़ास करके आंकड़े, आंकड़ों का जो ये खेल है तो वो बदलते रहते हैं। हम सब पूरी ईमानदारी से बिहार के विकास के लिए, बिहार के लोगों के लिए बिहार के यशस्वी मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में और भारत के यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र भाई modi के मार्गदर्शन में हम सब काम करते हैं। और नीति आयोग ने अगर किसी चीज़ की ओर हम सबों को इंगित किया है तो उन चीज़ों को भी देखें देखेंगे। कुछ चीज़ों को ठीक करना है तो और करेंगे। ये तो देखिए विकास एक सतत प्रक्रिया है, उसको न समय में बांधा जा सकता है, न उसे किसी एक सेक्टर में बांधा जा सकता है। मल्टी डायमेंशन में डेवलपमेंट को देखना पड़ेगा और कई क्षेत्रों में हम सबों ने काफ़ी अच्छा काम किया है। कुछ चीज़ें छुटी होगी, कोरोना के संक्रमण के कारण भी कई सारी परिस्थितियाँ बदली है। आप देखे होंगे कि बिहार पहला राज्य है जिसने 18 वर्ष के से लेकर 45 वर्ष के नौजवानों को बिहार की राशि से उन्हें टीकाकरण करने का निर्णय लिया, जिसका कि पूरे देश ने स्वागत किया। तो वो कई चीज़ें और कई जो स्वास्थ्य की सुविधाएँ हैं, जो ग्रामीण स्तर पर जो ऑक्सीजन से जुड़े हुए इंस्ट्रूमेंट थे उसको वहाँ इंस्टॉल करना पड़ा। तो कई ऐसे सारे खर्च थे जिस पर कि हम सबको प्रायोरिटी देना था, क्योंकि बिहार के लोग स्वस्थ हों, बिहार के लोग कोरोना संक्रमण से मुक्त हो, ये हमारी सामयिक निर्णय था और हमारी जवाबदेही भी है। जब सरकार है तो सरकार की जवाबदेही भी है कि अपने सूबे के लोगों को संक्रमण से कैसे बचाएं, उन्हें कैसे बेहतर स्वास्थ्य सेवा प्रदान करें। वो एक जो जिम्मेदारी थी उसका निर्वहन हम सबों ने किया।
चलिए सर, आपसे आगे भी बात करेंगे और खासकर बिहार के विकास पे और जो आपने लास्ट में स्टेटमेंट दिया कोरोना में बिहार सरकार ने क्या काम किया है, उसके लिए जरूर हम कोशिश करेंगे कि आपका भी समय मिले और विस्तार से बिहार के विकास पे हम एक दिन आधे और एक घंटे का।
नहीं नहीं, निश्चित रूप से बिहार के विकास की तो एक लंबी गाथा है। आप उस संबंध में आ, किसी एक खंड में नहीं बांट सकते हैं। आप जितनी बार हमसे बातचीत करेंगे उसमें हर बार विकास की एक अध्याय, जो विकास की गाथा है उसके जो अध्याय हैं उसका विस्तार से हम आपसे चर्चा करेंगे और आपके माध्यम से बिहार के लोगों को भी बताएंगे कि हम लोग किस तरह से एक जवाबदेह सरकार के नाते किस तरह से बिहार के लोगों के लिए हम सब काम कर रहे हैं। ये सारी बातें आपके द्वारा आज भी आम लोगों तक पहुंची है। आने वाले दिनों में भी अपेक्षा करेंगे, क्योंकि आप लोग संवाद के एक सशक्त माध्यम हैं। तो हम चाहेंगे कि हमारी बातें आम लोगों तक जाए और आपने इन चीज़ों को अपने चैनल के माध्यम से आम लोगों तक पहुंचाने का काम किया। इसके लिए हम अपनी ओर से और सरकार की ओर से भी आपको धन्यवाद देते हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद सर। तो हमारे साथ deputy CM TARKISHOR PRASAD exclusive थे। आ, जैसा कि मैंने आपको कहा कि इनसे बात करने में मजा आता है क्योंकि सवाल कोई भी हो जवाब अपने ढंग से ही देते हैं और समय लेके देते हैं। तो फिलहाल जो पूरे INTERVIEW का सार है वो यही है कि टूट LJP में हुई है, जश्न JDU मना रही है, BJP आराम से वेट एंड वॉच कर रही है, क्योंकि खेला यहाँ पर लालू यादव ने नहीं किया है, खेला किया है छोटे भाई nitishkumar ने, और BJP को इसमें परेशानी नहीं है क्योंकि ना BJP को कुछ नुकसान तो होना नहीं है। फिलहाल आप देखते रहिए IVTV तमाम बड़ी खबरों के साथ, लगातार हमारे सहयोगी आपके साथ बने हुए हैं।